आज मैं Malvani prawns masala curry की बहुत ही आसान और ज़बरदस्त रेसिपी शेयर करूंगी इंपॉर्टेंट टिप्स के साथ। वीडियो को एंड तक ध्यान से ज़रूर देखें और पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। ये मैंने 200 ग्राम प्रॉन्स लिया है। इसके ऊपर की तरफ इसकी वेन होती है जिसे धागा भी बोलते हैं। इसे निकालना ज़रूरी होता है, नहीं तो फूड पॉइजन भी हो सकता है। तो चाकू से बिल्कुल हल्के हाथ से इस तरह से कट लगाएंगे और इस तरह से खींचकर वेन को निकाल लेंगे। ये ऊपर की वेन निकालना बहुत ज़रूरी है। अंदर साइड भी हल्का सा कट लगाकर यहाँ भी पतला धागा होता है, इसे भी खींचकर निकाल लें। तो प्रॉन्स को क्लीन करने के बाद मैंने अच्छे से धो लिया है और ये मैंने 10 से 12 ड्राई कुकम लिया है। ये मार्केट में ना मिले तो ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। इससे प्रॉन्स मसाले में बहुत ही अच्छा फ्लेवर और खट्टापन आता है। पानी डालकर इसे भीगने के लिए रख देंगे। अगर आपको ड्राई कोकम नहीं मिले तो आप एक बड़ा चम्मच इमली भिगोकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब प्रॉन्स में क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक मिक्स करके मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। नमक अभी कम ही ऐड करना है क्योंकि ग्रेवी बनाते वक्त भी नमक ऐड करेंगे। अब एक हरी चटनी तैयार करेंगे जिसके लिए 10 से 12 कलियाँ लहसुन की ली है, एक इंच टुकड़ा अदरक का, दो हरी मिर्चें और एक मुट्ठी धनिया लिया है। दो बड़ा चम्मच फ्रेश नारियल भी इस चटनी में ऐड कर दे अगर आपके पास है तो, नहीं तो ऐसे भी ये मसाला बहुत ही टेस्टी बनेगा। हरी मिर्च दो ही लें क्योंकि यहाँ पर एक छोटा चम्मच मालवानी मसाला ऐड करेंगे, ये थोड़ा तीखा होता है। अगर मालवानी मसाला ना हो तो आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करें। मालवानी मसाला आपको ऑनलाइन भी आसानी से मिल जाएगा। और डेढ़ छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, इससे रंग अच्छा आएगा और ये तेज़ भी नहीं होती है। अब लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, धनिया को मिक्सर में डालकर पहले बिना पानी डाले पीसेंगे और फिर थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना लेंगे। अब कढ़ाई में चार बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए तो दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी प्याज ऐड करेंगे और गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को बारीक कट करके गोल्डन कलर आने तक फ्राई करने से प्याज ग्रेवी में अच्छे से घुल जाती है और ग्रेवी का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। प्याज गोल्डन फ्राई हो गई है, इस स्टेज तक प्याज को ज़रूर फ्राई करें। अब इसमें एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ ऐड करके मिक्स करेंगे। अब क्वार्टर टी स्पून नमक ऐड करेंगे। ध्यान रहे आधा छोटा चम्मच नमक प्रॉन्स को मैरिनेट करते वक्त भी ऐड किया था, उस हिसाब से ही नमक डालें। टमाटर के साथ नमक डालने से टमाटर जल्दी गलकर नरम हो जाते हैं। टमाटरों के सॉफ्ट होने तक अच्छी तरह से टमाटरों को भूनेंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें ये हरी चटनी ऐड करके मिक्स करेंगे। मिक्सर में हल्का सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। अब डेढ़ छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच मालवानी मसाला भी ऐड कर देंगे और तेल अलग होने तक मसाले को अच्छी तरह से भूनेंगे। तो मसाला बहुत ही अच्छे से भुन गया है, तरी अच्छे से अलग हो गई है। अब इसमें मैरिनेट किए हुए प्रॉन्स ऐड करके दो मिनट मसाले के साथ भूनेंगे। अब इसमें भीगे हुए कोकम पानी के साथ ही डालकर मिक्स कर लेंगे।
जिस बर्तन में प्रॉन्स मैरिनेट किया था उसमें आधा कप पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट पकाएंगे। प्रॉन्स जल्दी ही गल जाते हैं, अगर ज़्यादा देर पकाएंगे तो ये रबर की तरह हार्ड हो जाएंगे।
तो पाँच मिनट हो गए हैं, तरी बहुत ही अच्छे से ऊपर आ गई है। अब इसमें दो पिंच गरम मसाला पाउडर ऐड करके मिक्स करेंगे। अब फ्लेम को बंद करके कटा हुआ हरा धनिया मिलाएंगे। अब मैं आपको एक प्रॉन्स निकाल कर चेक करवाती हूँ। ये देखिए प्रॉन्स अच्छे से गल भी गए हैं और एकदम सॉफ्ट भी है, रबर जैसे बिल्कुल भी नहीं हुए हैं। इसलिए ध्यान रहे प्रॉन्स को सिर्फ पाँच मिनट ही पकाना है, इससे ज़्यादा ना पकाएं।
तो ये गर्मा गर्म Malvani prawns masala curry बनकर तैयार है। इसे आप गेहूं की रोटी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन चावल की रोटी के साथ या ज्वार की रोटी के साथ ये बहुत ही मज़ेदार लगती है और चावल के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। कोकम का खट्टापन करी के टेस्ट को बहुत ही ज़्यादा एनहांस कर देता है। एक बार आप भी इस तरह से प्रॉन्स मालवानी मसाला करी ज़रूर बनाएं। बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी है ये, ट्राई ज़रूर करें।